हेलो दोस्तो आज हम बात करेंगे वीवो के दू ऐसे मोडल की जो मिलते हैं आपको 10,000 रुपे के अंदर और दोनों मोडल में प्राइस का डिफरेंट ओनली 500 रुपे का है दोस्तो तो बात करते हैं Y02 और Y15C जो आपको 500 रुपे के डिफरेंट में क्या मिलता है और क्या नहीं तो दोस्तो बात करेंगे Y15C जो आपको मिलता है 9,499 रुपे में 3GB 32GB वाला वेरियंट ड्यूल केमरा चेटप के साथ आपको मिलता है 13MP प्लस 2MP केमरा पिछे का बोड़ी आपको मिलता है फूरा स्क्रेच प्रूब हाँ दोस्तो ये काफी यूनिक डिजैन के साथ विवो ने लॉंच किया था पहले जो आपको भी 9,499 रुपे में 3GB 32GB में वेरियंट मिलता है इसके अंदर आपको मिलता है साइड फिंगर प्रिंट वॉल्यूम अप डाउन बटन और जो दूसरा वेरियंट मिलता है आपको 10,499 रुपे में वो मिलता है आपको 3GB 64GB हाँ दोस्तो इसके अंदर एंडरोड वर्जन आपको मिलता है 12 फंटा चोई OS वर्जन भी आपको मिलता है 12 HD प्लस वाला डिस्प्लेय मिलता है 6.51 इंच का 2.3 गीगा हाड ओक्ता कोर का प्रोसे मिलता है अब बात करेंगे Y02 जो कि अभी latest launch किया है कंपरी ने इसके अंदर आपको मिलता है 8 Megapixel main camera के लिए काफी अच्छे है उपर की तरब आपको मिलता है speaker और निच्चे की तरब आपको earphone jack और side में आपको मिलता है volume up down button power on off button और निच्चे की तरब आपको earphone jack charging port और इस इसमें एक minus point है दोस्तों इसमें आपको fingerprint नहीं मिलता है बलके आपको इसमें मिलता है face ID lock इसके अंदर display आपको दोनों में same मिलता है 6.51 inch HD plus का display मिलता है evident भी आपको मिलता है 3GB 32GB जो की 9000 में मिलता है अगर आप 500 रुपया ज़्यादा डालना चाते हो और fingerprint का आनन्द लेना चाते हो dual camera चाहिए आपको तो आप Y15C ले सकते हो Y02 का प्राइज है 9000 रुपया और Y15C का प्राइज है 9,499 रुपया चाहिए 500 रुपय के डिफ्रेंट में आपको dual camera fingerprint दोनों चीज प्लस में मिलती है प्लस camera megapixel भी आपको ज़्यादा मिलता है तो दोस्तो मैंने दोनों phone के आपको configuration और detail बराबर दिये दोनों में 5000 mh battery मिलती है दोनों unique design के साथ मिलते है Y02 अभी नया latest design के साथ है तो दोस्तो इसमें fingerprint नहीं है face log मिलता है दोनों octa core media tech का आपको processor मिलता है video अच्छा लगे तो दोस्तो लाइक करना धन्यवाद दोनों